नागरिकता के आधार पर किसी भी देश में दो तरह के लोग होते हैं। पहले होते हैं उस देश के नागरिक और दूसरे होते हैं विदेशी। तो जो उस देश के नागरिक होते हैं उन्हें उस देश की पूर्ण सदस्यता प्राप्त होती है, उन्हें उस देश की राजनीतिक और नागरिक अधिकार प्राप्त होते हैं जो कि विदेशियों को प्राप्त नहीं होते। दोस्तों, अगर बात करें भारत की, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद पाँच से अनुच्छेद ग्यारह तक में भारत के नागरिकों के बारे में और नागरिकता के बारे में वर्णन किया गया है। तो अगर हम आसान शब्दों में समझें तो किसी देश में रहने वाला वह व्यक्ति जिसे उस देश के पूर्ण सदस्यता प्राप्त हो, जिसे उस देश की राजनीतिक और नागरिक अधिकार प्राप्त हो और जो उस देश और उस देश के संविधान में सच्ची आस्था रखता हो, वह उस देश का नागरिक कहलाता है।